हेलो फ्रेंड, मैं हूं निक और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले आईपीएल का जो 18th match होना Rajasthan Royal versus Kolkata Knight Rider के बीच, इसका Dream 11 Team का। सो फ्रेंड, Dream 11 Team देखने से पहले आइए दोनों ही टीमों का playing 11 देख लेते हैं, pitch report के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद Dream 11 Team देखेंगे। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बात करने वाले हैं राजस्थान टीम के playing 11 का। तो बात किया जाए बेन स्टोक्स का, तो बेन स्टोक्स का रिप्लेसमेंट के लिए डसेन आने वाले हैं। फ्रेंड, डसेन आपने नाम सुना होगा, साउथ अफ्रीकन टीम के मिडिल ऑर्डर बैट्समैन और एक बहुत ही अच्छे प्लेयर है। सो बेन स्टोक्स के जगह पे आपको आने वाले, मतलब हो सकता है इस आईपीएल का सेकेंड हाफ में आपको खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। फिलहाल तो आएंगे तो वो क्वारंटीन में कुछ दिन रहेंगे। सो यहाँ से बेन स्टोक्स इस मैच में भी नहीं खेलने वाला, पूरा सीजन के लिए बाहर हो चुके हैं। मनन वोहरा का बात किया जाए तो मनन वोहरा भी इस मैच में नहीं खेलेगा। रीज़न ये है कि इनका परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं बहुत ही बेकार रहा है और इस मैच में मनन वोहरा के जगह पे आपको यशस्वी जायसवाल खेलते हुए दिखाई देंगे। जायसवाल एक बहुत ही अच्छा प्लेयर है फ्रेंड। सो यहाँ से मनन वोहरा को गलती से भी अपनी टीम में मत रखिएगा, मनन वोहरा नहीं खेलेगा। यहाँ से बात किया संजू सैमसन का, तो ये आपको ओपनिंग करते हुए दिखाई दे देंगे, बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में है। और देखिए फर्स्ट मैच में बहुत अच्छे फॉर्म में रहे थे, उसके बाद वाले मै, कुछ मैचेस में उतना कुछ खास नहीं कर पाए, लेकिन आपको ही पता है कि संजू सैमसन एक बहुत ही बड़ा प्लेयर है फ्रेंड और किसी भी मैच में बड़ी पारी खेल सकता है। सो यहाँ से संजू सैमसन को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। बात किया जाए यहाँ से बटलर का, तो देखिए बटलर को भी आप जरूर अपनी टीम में रखिए, क्योंकि बटलर भी ओपनिंग करने के लिए आ रहे हैं और अभी जो इन्होंने लास्ट सेकेंड मैच खेला तो वहाँ पर फोर्टी रनों की इन्होंने बहुत ही अच्छी पारी खेली थी। सो यहाँ से जॉस बटलर को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। बात करते मिलर का, तो देखिए लास्ट दो मैच तो उतना कुछ खास नहीं रहा है मिलर के लिए, लेकिन आपको ही पता है कि मिलर देखिए बड़े प्लेयर और किसी भी मैच में बड़ी पारी खेल सकते हैं। आपने फर्स्ट मैच में ही देखा होगा मिलर का जो फर्स्ट मैच था उसमें इन्होंने 62 रनों की बहुत ही अच्छी पारी खेली थी, यानी कि बड़ी पारी खेलने का क्षमता रखते हैं फ्रेंड। और अभी साउथ अफ्रीका वर्सेस पाकिस्तान का जो सीरीज हुआ तो वहाँ पर भी मिलर का परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा था। सो यहाँ से मिलर को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। शिवम दुबे को अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। रियान पराग इस मैच में नहीं खेलेंगे, रियान पराग को मत लीजिएगा, बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है। रियान पराग के जगह पे इस मैच में आपको लोमरोल खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। रियान पराग देखिए मतलब बड़ी पारी खेलने में नाकाम रहा है फ्रेंड, अभी तक एक मैच में फिफ्टी प्लस फिफ्टी प्लस क्या थर्टी प्लस स्कोर भी नहीं कर पाया, ना ही बॉलिंग उतना कुछ खास कर पा रहा है। सो मे बी इस मैच में रियान पराग के जगह पे आपको माहीपाल लोमरोल खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। राहुल तेवटिया बैटिंग तो अच्छा कर रहा है लेकिन बॉलिंग उतना कुछ खास नहीं कर पा रहा है फ्रेंड। और बैटिंग का भी बात किया जाए तो अगर मान लीजिए राजस्थान टीम का टॉप ऑर्डर अच्छा परफॉर्मेंस कर जाता है तो फिर राहुल तेवतिया का बैटिंग मिलना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये छः नंबर या फिर सात नंबर पर बैटिंग करने के लिए आते हैं। यहाँ से क्रिस मॉरिस को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। क्रिस मॉरिस देखिए बैटिंग बॉलिंग दोनों ही अच्छा कर लेते हैं, लास्ट मैच में उतना कुछ खास नहीं कर पाए, लेकिन आपको ही पता है क्रिस मॉरिस बहुत अच्छा प्लेयर है। सो यहाँ से क्रिस मॉरिस को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। श्रेयस गोपाल को पिछले मैच में विराट कोहली को आउट करने के लिए खिलाया गया था, एविड विलियर को आउट करने के लिए खिलाया गया था, क्योंकि श्रेयस गोपाल का इनके अगेंस्ट रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है, विराट कोहली और एबी डिविलियर के अगेंस्ट रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है, लेकिन कुछ खास कर नहीं पाए, बहुत ही मतलब बेकार बॉलिंग रहा फ्रेंड। इसी वजह से मे बी इस मैच में श्रेयस गोपाल को ड्रॉप करके मयंक मार्कंडे को इस मैच में खिलाया जा सकता है। साथ से श्रेयस गोपाल को अपनी टीम में मत रखिएगा। सकरिया आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे, चार मैच में छः विकेट निकाल चुके हैं और ख़ास बात यह रहा है कि जब भी इन्होंने विकेट निकाला है कम से कम तीन विकेट निकाला है। अभी तक आप देख सकते हैं चार मैच में से दो मैच में तीन तीन विकेट ले चुके हैं। सो बॉलर बहुत ही ज़बरदस्त है फ्रेंड, यहाँ से सकरिया को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। मुस्तफिजुर रहमान का बात किया जाए तो बहुत ही बेकार बॉलिंग रहा पिछले मैच में और अभी तक उतना कुछ खास परफॉर्मेंस कर नहीं पाए फ्रेंड। मुझे लगता है इस मैच में मुस्तफिजुर रहमान के जगह पर आपको एंड्रू टाई खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। एंड्रू टाई आपको ही पता है बहुत ही अच्छे प्लेयर है, बिग बैश लीग में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस भी करके आ रहे हैं। सो इस मैच में मुस्तफिजुर रहमान के जगह पे एंड्रू टाई का खेलने का बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है। उनादकट का बात किया है तो उनादकट का परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा था फ्रेंड लास्ट मैच में, इसी वजह से इनको ड्रॉप किया गया था और इस मैच में फिलहाल खेलने का कोई चांस नहीं लग रहा है। सो उनादकट को मत लीजिएगा। बात कर लेते हैं यहाँ से कोलकाता टीम के playing 11 का। तो यहाँ से बात किया जाए राणा का, तो राणा को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, ओपनिंग करते हुए दिखाई दे देंगे आपको। चार मैच में से दो मैच में हाफ सेंचुरी कर चुके हैं पहले दो मैच में ही। तो यहाँ से राणा को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। शुभमन गिल का बात किया तो कुछ खास फॉर्म में नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, प्लेयर बहुत ही अच्छे हैं। राहुल त्रिपाठी को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत कम क्रेडिट में आपको एक बहुत अच्छा प्लेयर मिल जा रहा है। मॉर्गन को आप छोड़ सकते हैं, बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है। सुनील नारायण को आप अपनी टीम में रख सकते हैं फ्रेंड, बॉलिंग बहुत ही अच्छा रहा था पिछले मैच में, साथ ही साथ आपको पता है कि सुनील सुनील नारायण बैटिंग भी अच्छा खासा कर लेते हैं। सो यहाँ से नारायण को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। और बात क्या है दिनेश कार्तिक का, तो लास्ट मैच में तो बैटिंग बहुत ही अच्छा रहा था फ्रेंड, अगर लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, दिनेश कार्तिक का बैटिंग नंबर छः पे या फिर सात पे आता है। सो इस केस में कभी कभी क्या होता है कि दिनेश कार्तिक को बैटिंग नहीं भी मिल पाता है और मिलता भी है तो बहुत कम गेंद खेलने के लिए मिलता है। अगर मान लीजिए के के आर का मतलब टॉप ऑर्डर अच्छा परफॉर्मेंस कर गया तो फिर दिनेश कार्तिक का बैटिंग मिलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। सो इस बात को ध्यान में रखना होगा। रसेल को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, रसेल बहुत ही अच्छे फॉर्म में है फ्रेंड, लास्ट मैच में 54 रन बनाया, साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट विकेट भी लिया हुआ है। सो यहाँ से रसेल को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। साकिब अल हसन इस मैच में नहीं खेलेंगे। पैट कमिंग आपको हंड्रेड परसेंट खेलते हुए दिखाई दे देंगे और पिछले मैच में भी हमारे टीम में थे, इन्होंने सिक्सटी सिक्स रनों की बहुत ही अच्छी पारी खेली थी। बॉलिंग थोड़ा सा ख़राब हो गया था, लेकिन आपको ही पता है पैट कमिंस बॉलर भी बहुत ही अच्छे हैं। सो यहाँ से पैट कमिंस को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। हरभजन इस मैच में भी नहीं खेलेंगे। वरुण चक्रवर्ती आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे और लगातार पिछले तीन मैच से विकेट निकाल रहे हैं, बॉलिंग बहुत ज़बरदस्त कर रहे हैं, बहुत इकोनॉमिकल रहते हैं। सो यहाँ से वरुण चक्रवर्ती को भी जरूर अपनी टीम में रखिएगा।
प्रसिद्ध कृष्णा के जगह पे इस मैच में आपको शिवम मावी खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं फ्रेंड। सो अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं शिवम मावी को, प्लेयर वो भी बहुत ही अच्छा है। यहाँ से कृष्णा को मत लीजिएगा, बॉलिंग कुछ खास रहा नहीं है फ्रेंड। और नागरकोटी का तो बहुत ही बेकार पिछले मैच में बॉलिंग रहा और इनसे सिर्फ दो बार बॉलिंग करवाया गया, उसके बाद बॉलिंग नहीं करवाया गया। और नागरकोटी के जगह पे इस मैच में मे बी आपको संदीप वॉरियर खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो यहाँ से नागरकोटी को मत लीजिएगा। आप बात कर लेते pitch report का, उसके बाद देखेंगे Dream 11 Team. तो देखिए ये मैच होने वाला मुंबई में, और मुंबई में जो आखिरी मैच हुआ था इस आईपीएल का सिक्सटीन मैच हुआ था आरसीबी वर्सेस राजस्थान रॉयल्स के बीच, जहां पे एक सौ इक्यासी रन हाईएस्ट गया था और आरसीबी ने बिना विकेट गंवाए एक सौ इक्यासी रन बनाया था। मतलब इसी बात से आपको अंदाज़ा लग रहा है कि ये पिच बैटिंग के लिए कितना अच्छा है। पिच देखिए बैटिंग के लिए बहुत अच्छा है, रन बहुत इस पिच पे बनने वाला है। साथ ही साथ बात किया जाए बॉलर्स का, तो देखिए यहाँ पर टोटल नौ विकेट गिरा था, जिसमें से आठ विकेट फास्ट बॉलर ने लिया था और सिर्फ एक विकेट स्पिनर ने लिया था। तो ये आंकड़ा देख के आपको अंदाज़ा तो लग ही गया होगा कि यहाँ पे स्पिनर्स के मुकाबले फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलता है फ्रेंड। सो देखिए इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आज का हमने Dream 11 Team तैयार किया हुआ है। तो आइए अब डायरेक्ट Dream 11 Team देख लेते हैं। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं सबसे पहले विकेट कीपर की। तो विकेट कीपर में यहाँ से जॉस बटलर और संजू सैमसन को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। आप चाहे तो कार्तिक को भी रख सकते हैं, लेकिन रीज़न मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया कि कार्तिक का बैटिंग बहुत लेट से आता है, कभी छः नंबर पे कभी सात नंबर पे। वही बात किया जाए संजू सैमसन और बटलर का, तो इन दोनों का ही बैटिंग मतलब टॉप थ्री के अंदर आता है। बटलर तो ओपनिंग भी करते हैं और संजू सैमसन भी ओपनिंग या फिर तीन नंबर बैटिंग करने के लिए आ ही जाते हैं। सो इन दो प्लेयर को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बटलर और संजू सैमसन को। कार्तिक को आप छोड़ सकते हैं क्योंकि इनका बैटिंग बहुत लेट से आएगा। जैक्सन नहीं खेलेंगे, सेफर्ट नहीं खेलेंगे और यहाँ से ए रावत भी नहीं खेलेंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ से बैटिंग की। तो बैटिंग में बात किया जाए यॉन मॉर्गन का, तो अभी बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रहे फ्रेंड, और अभी चार मैच हो गया, अभी तक एक मैच में भी मतलब 40 प्लस स्कोर भी नहीं कर पाया फ्रेंड। हाफ सेंचुरी तो बहुत दूर की बात है। तो यहाँ से मॉर्गन को फिलहाल अपनी टीम में नहीं ले रहे। मिलर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले, तीन मैच में से एक मैच में हाफ सेंचुरी कर चुके हैं और आपने देखा ही होगा वो पारी बहुत बड़ी बड़ी आ, मतलब बड़ी पारी खेल सकते हैं फ्रेंड। इस वजह से मुझे लगता है मिलर को आपको रखना चाहिए। नीतीश राणा को तो हंड्रेड परसेंट अपने टीम में रखना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और यहाँ से देखिए शुभमन गिल का बात क्या लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन शुभमन गिल भी अभी फ़िलहाल एक मैच में भी हाफ सेंचुरी नहीं कर पाया है, बिल्कुल भी फॉर्म में नज़र नहीं आ रहा फ्रेंड। सो इसी मैच मतलब इसी वजह से फ़िलहाल इस मैच में हम ड्रॉप कर रहे हैं शुभमन गिल को। रियान पराग का बात क्या है तो इनका भी फॉर्म मुझे कुछ खास लग नहीं रहा है। बैटिंग में भी अभी तक एक भी हाफ सेंचुरी नहीं, नहीं आया, मतलब थर्टी प्लस स्कोर भी नहीं आया और बॉलिंग भी कुछ खास कर नहीं पा रहे। सो यहाँ से रियान पराग को छोड़ दीजिएगा। करुण नायर नहीं खेलने वाले, जीत सिंह नहीं खेलेंगे।
मनन वोरा के जगह पे जायसवाल इस मैच में खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं और अगर इस मैच में जायसवाल खेलते हैं तो मे बी हम अपने टीम में ट्राई कर भी सकते हैं और किस प्लेयर के जगह पे करेंगे ये चीज़ हम आप लोग को Telegram पे बता देंगे। सो अगर अभी तक Telegram पे ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram का लिंक मिल जाएगा। राहुल त्रिपाठी देखिए बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं, इनको आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा और नंबर तीन पे आपको बैटिंग भी करते हुए दिखाई दे देंगे और बहुत कम क्रेडिट में आपको मिल जा रहे हैं। सो राहुल त्रिपाठी को रख लीजिएगा। लोमरोल का बात क्या है तो लोमरोल में भी इस मैच में रेयान पराग के जगह पे खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं और जायसवाल का बात क्या है तो मनन वोहरा के जगह पे जायसवाल आपको खेलते हुए दिखाई देंगे। तो बैटिंग में इन्हीं तीन बैट्समैन के साथ जा रहे हैं, डेविड मिलर, नीतीश राणा और यहाँ से राहुल त्रिपाठी। और बात करते हैं यहाँ से ऑलराउंडर्स की, तो ऑलराउंडर में बात किया है तो यहाँ से रसेल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं फ्रेंड, रसेल को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। क्रिस मॉरिस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको भी जरूर अपनी टीम में रखिएगा। बैटिंग बॉलिंग दोनों ही बहुत अच्छा कर रहे हैं। साकिब अल हसन नहीं खेलने वाले हैं। और बात क्या है सुनील नारायण का, तो सुनील नारायण ने पिछले मैच में बॉलिंग में थोड़ा इंप्रेस किया था, बैटिंग उतना कुछ खास नहीं कर पाए थे, लेकिन बॉलिंग में पूरा चार ओवर इन्होंने किया था और बहुत ही ज़बरदस्त बॉलिंग रहा था फ्रेंड। सो यहाँ से सुनील नारायण को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। बात किया जाए राहुल तेवटिया का, तो देखिए इनका बैटिंग बहुत लेट से आता है। पिछला मैच में भले ही इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया और अच्छा परफॉर्मेंस इसलिए किया क्योंकि राजस्थान रॉयल्स का जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन थे वो जल्दी आउट हो गए थे, जिस वजह से इनको बैटिंग भी आ, अच्छा खासा खेलने के लिए मिल गया फ्रेंड। लेकिन हर मैच में मतलब इनका बैटिंग आए ये ज़रूरी नहीं है क्योंकि आ, बहुत लेट से बैटिंग करने के लिए आते हैं और आपको ही पता है टी ट्वेंटी क्रिकेट में छः नंबर सात नंबर के बल्लेबाजों को बहुत कम ही बार बैटिंग मिल पाता है फ्रेंड। सो इसी वजह से फिलहाल हम तेवटिया को अपनी टीम में नहीं रखेंगे। ऑलराउंडर में हम तीन ऑलराउंडर ले रहे हैं, रसेल, क्रिस मॉरिस और यहाँ से सुनील नारायण, ये तीन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तेवटिया को आप छोड़ सकते हैं। आ, कटिंग को छोड़ दिए, नहीं खेलने वाले। शिवम दुबे आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे, अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन इनका बैटिंग भी बहुत लेट से आता है। वी अय्यर को मत लीजिएगा। बात करते हैं ऐसे बॉलिंग की, तो बॉलिंग में आपके लिए पैट कमिंस बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इनको जरूर अपनी टीम में रखिएगा। आपने पिछले मैच में इनका बैटिंग देख ही लिया, उससे पहले आपने बॉलिंग भी देखा होगा, बहुत अच्छा बॉलिंग भी करते हैं। सो ऐसे पैट कमिंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। जोफ्रा आर्चर इंजरी की वजह से ऑलरेडी बाहर चल रहे हैं आईपीएल से, सो ये तो खेलेंगे नहीं। उनादकट का बात किया है, परफॉर्मेंस के मतलब उतना कुछ खास नहीं रहा था, इसी वजह से इनको ड्रॉप किया गया है और इस मैच में भी चांस बहुत कम ही लग रहा है कि इस मैच में खेलेंगे। मुस्तफ़िजुर रहमान भी पिछले कुछ मैच से कुछ खास परफॉर्मेंस कर नहीं पाए हैं, सो मुस्तफ़िजुर रहमान के जगह पे मे बी इस मैच में आपको एंड्रू टाई खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। कुलदीप यादव को मत लीजिएगा, नहीं खेलने वाले हैं। श्रेयस गोपाल का बात किया तो पिछले मैच में खिलाया गया था लेकिन उतना कुछ खास परफॉर्मेंस कर नहीं पाए, सो मे बी इस मैच में गोपाल के जगह पे मयंक मार्कंडे आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे। प्रसिद्ध कृष्णा का भी बॉलिंग कुछ खास नहीं रहा था, आपने देखा होगा पिछला मैच तो आपको पता ही होगा, चार ओवर में उनचास रन प्रसिद्ध कृष्णा ने दे दिया और कोई विकेट ले नहीं पाए, बहुत ही बेकार बॉलिंग रहा था।
और देखिए प्रसिद्ध कृष्णा से भी एक अच्छा बॉलर है, शिवम मावी बहुत अच्छा बॉलिंग करता है। सो मे बी शिवम मावी को इस मैच में खिलाया जा सकता है प्रसिद्ध कृष्णा के जगह पे। लॉकी फर्गूसन फिलहाल नहीं खेलेंगे। वरुण चक्रवर्ती बहुत ही अच्छे फॉर्म में, इनको आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, हर मैच में विकेट निकाल रहे हैं। और यहाँ से सकरिया को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। अभी राजस्थान टीम का अगर सबसे बेस्ट बॉलर देखा जाए तो वो है चेतन सकरिया। सो सकरिया को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। हरभजन सिंह नहीं खेलेंगे, पवन नेगी नहीं खेलेंगे। संदीप वॉरियर का चांस है नगर नागरकोटी के जगह पे मे बी संदीप वॉरियर को मौका दिया जा सकता है। एंड्रू टाई को ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया, मुस्तफिजुर रहमान के जगह पे एंड्रू टाई आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे। केसी करियप्पा नहीं खेलेंगे, नागरकोटी के जगह पे ऑलरेडी मैंने आपको बता ही दिया, संदीप वॉरियर खेल सकते हैं। शिवम मावी प्रसिद्ध कृष्णा के जगह पे खेलेंगे, कार्तिक त्यागी नहीं खेलेंगे, मयंक मरकंडे आपको श्रेयस गोपाल के जगह पे खेलते हुए दिखाई देंगे, ए सिंह नहीं खेलेंगे, के यादव नहीं खेलेंगे और यहाँ से वी अरोरा भी नहीं खेलेंगे। अब बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि यहाँ तक आपने वीडियो को देख लिया और अभी तक यार आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से फ्रेंड हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपका लाइक और सब्सक्राइब करना ही हमारे मेहनत का फल होता है। सो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किए हैं तो। आइए अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो देखिए यहाँ पे कैप्टन हमने रसेल को बनाया हुआ है। रीज़न ये है कि देखिए रसेल बैटिंग भी बहुत अच्छा कर रहा है, आपने पिछले मैच में देखा ही होगा, इन्होंने 54 रनों की बहुत अच्छी पारी खेली थी। साथ ही साथ आपने बॉलिंग भी देखा है, डेथ ओवर में हमेशा ही विकेट निकालते हैं। सो कैप्टन के लिए यहाँ पे मुझे सबसे बेस्ट रसेल लग रहे हैं। और वाइस कैप्टन मैंने थोड़ा सा इस मैच में अलग करने की कोशिश की है फ्रेंड। इस मैच में मैं वाइस कैप्टन पैट कमिंस को बना रहा हूँ। रीज़न ये कि मे बी इस मैच में पैट कमिंस को बैटिंग में थोड़ा सा प्रमोट किया जा सकता है, आगे उतारा जा सकता है और बॉलिंग तो ये बहुत अच्छा करते ही हर मैच में दो या तीन विकेट आराम से लेने का क्षमता रखते हैं फ्रेंड्स। तो इसी वजह से हमने वाइस कैप्टन पैट कमिंस को बनाया हुआ है। आप चाहे तो नीतीश राणा को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं। आप ऐसा कर सकते हैं, रसेल को कैप्टन बना सकते हैं, वाइस कैप्टन नीतीश राणा को बना सकते हैं। मैं थोड़ा सा इस मैच में रिस्क लेने वाला हूँ फ्रेंड और रसेल को कैप्टन बना रहा हूँ और वाइस कैप्टन पैट कमिंस को बना रहा हूँ। इसके अलावा देखिए अगर आप तीन चार टीम बनाना चाहते हैं, तीन चार टीम के साथ अगर खेलना चाहते हैं तो ऐसा कर सकते हैं, पहले टीम में तो आप रसेल और पैट कमिंस को कैप्टन वाइस कैप्टन बना दीजिए। सेकेंड टीम में आप रसेल को ही कैप्टन रहने दीजिए, वाइस कैप्टन नीतीश राणा को बना दीजिए। जो थर्ड टीम बनाइएगा वहाँ पे आप नीतीश राणा को कैप्टन बना दीजिएगा और वाइस कैप्टन संजू सैमसन को बना दीजिएगा। जो फोर्थ टीम बनाइएगा वहाँ पे आप संजू सैमसन को कैप्टन बना दीजिएगा और वाइस कैप्टन क्रिस मॉरिस को बना दीजिएगा। जो अगर आप फिफ्थ टीम भी बना रहे हैं तो वहाँ पर आप जॉस बटलर को कैप्टन बना दीजिएगा और वाइस कैप्टन यहाँ से मिलर को बना सकते हैं। इस तरीका से मतलब कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करके आप चार पांच टीम भी बना सकते हो। साथ ही साथ अगर थोड़ा बहुत मतलब प्लेयर भी चेंजेस करना चाहे तो यहाँ पे आप दुबे को भी अपने टीम में ले सकते हो फ्रेंड। मतलब जैसे दो तीन टीम बना रहे हो तो थोड़ा बहुत चेंजेस कर करके दुबे को ट्राई कर सकते हो, बहुत अच्छा प्लेयर है। साथ ही साथ यहाँ पे और भी बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर है, जैसे दिनेश कार्तिक को भी आप ट्राई कर सकते हो। फिर यहाँ से अगर जायसवाल इस मैच में खेलता है तो जायसवाल को आप ट्राई कर सकते हो फ्रेंड।
और तेवटिया का बात क्या है, तेवटिया आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला। अगर आप चार पांच टीम बना रहे हो तो थोड़ा बहुत ये चेंजेस आप कर सकते हो। फिर बॉलिंग में यहाँ से आ, यहाँ से और कुछ खास इंपॉर्टेंट बॉलर तो है नहीं। बॉलिंग में मैंने आपको बता दिया जो इंपॉर्टेंट है, पैट कमिंस इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और यहाँ से प्रसिद्ध कृष्णा तो खेलेंगे नहीं, वरुण चक्रवर्ती आपको खेलते हुए दिखाई देंगे, सकरिया दिखाई दे देंगे। मे बी यहाँ से आपको अगर संदीप वॉरियर या फिर शिवम मावी में से कोई खेलता है तो इनको भी आप ट्राई कर सकते हो फ्रेंड। सो देखिए यही हमारी फाइनल Dream 11 Team रहेगी। बाई चांस अगर मैच से पहले इस टीम में मुझे कुछ चेंजेस करना पड़े तो मैं जो भी चेंजेस करूंगा आप लोगों को Telegram पे बता दूंगा। सो अगर अभी तक आप मेरे Telegram पे ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने Telegram का लिंक दिया हुआ दिया हुआ है, उस लिंक पे आप क्लिक करके Telegram पे ज्वाइन हो जाइएगा। लिंक पे क्लिक करने के बाद भी कोई प्रॉब्लम आ रहा है या फिर Telegram पे आप ज्वाइन नहीं हो पा रहे तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा फ्रेंड। वहाँ पे अगर आप मुझे मैसेज करोगे तो वहाँ पे मैं पर्सनली आपको अपने Telegram का लिंक आ, मतलब एक फ्रेश लिंक सेंड कर दूंगा ताकि आप लोग Telegram पे ज्वाइन हो सको। और साथ ही साथ इंस्टाग्राम अगर आप मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे हम लोग बात भी कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम होगा, कोई भी आ, कुछ पूछना होगा तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हो। साथ ही साथ इस वीडियो के नीचे भी आप अपना डाउट को मतलब कमेंट कर दीजिएगा, जो भी आपके मन में क्वेश्चन है आ, आप कमेंट कर दीजिएगा। जिसका कमेंट देखिए मुझे सबसे बेस्ट लगेगा उसका कमेंट को हम पिन भी करने वाले हैं, साथ ही साथ रिप्लाई करने के साथ साथ हार्ट भी देने वाले हैं। सो आप लोग कमेंट जरूर करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। सो, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। उससे पहले एक बार फिर से रिक्वेस्ट रहेगा, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।